बिहार में ज़मीन सर्वे को लेकर लोगों के दिमाग में बहुत सारे कन्फ्यूजन है, लेकिन आपको स्पष्ट बता दें कि सरकार का कोई भी काम जब होता है तो उसे सबको मानना ही पड़ता है, चाहे आप हंसकर माने या रोकर माने। जैसे जब आधार कार्ड बनना शुरू हुआ तो ऐसा नहीं कि दस्तावेज पहले से लोगों के पास नहीं था, वोटर आईडी कार्ड था, पैन कार्ड था और राशन कार्ड था और भी ड्राइविंग लाइसेंस, कितने सारे डॉक्यूमेंट्स पहचान पत्र के तौर पे लोगों के पास थे। लेकिन इसके बाद भी आधार कार्ड बनाया गया। अब आ, एक आधार कार्ड से कितने सारे फर्जी चीज़ पकड़ में आया और आधार कार्ड से न सिर्फ फर्जी चीज़ें पकड़ में आया, एक यूनिक नंबर सबको दिया गया, जिसके चलते अब आप कहीं भी रहें और आप जहां हैं वहीं से अपने अकाउंट से पैसा निकाल सकते हैं आधार के माध्यम से। तो आधार कार्ड जब बनना शुरू हुआ तो लोगों के दिमाग में बहुत सारे कन्फ्यूजन था कि अरे वोटर कार्ड तो मेरे पास है ही, आधार कार्ड बनाकर क्या करेंगे। लेकिन जब आधार कार्ड बना तो बाकी जितना भी डॉक्यूमेंट्स है सब पीछे रह गया। अब जो भी काम होना है आधार कार्ड से, और जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके पास है वो सब का सब लिंक आधार कार्ड से। तो ये जो ज़मीन सर्वे का काम है, ये जो सर्वे बिहार में होने जा रहा है ना, और इसका जो पेपर बनेगा, ये समझिए कि वही पेपर होगा कि जिसके बाद पिछला जितना भी पेपर है सबका वैल्यू ख़त्म हो जाएगा। ये पेपर सबसे सर्वमान्य होगा और ये इंटरनेट पे अपलोड होगा, जिसको आप जहां से चाहें जैसे चाहें, मोबाइल से, लैपटॉप से, कंप्यूटर से, कार्यालय से, घर बैठे जैसे चाहें वैसे आप अपना ज़मीन का एक एक जो हिस्ट्री है उसको आप देख सकते हैं। इसीलिए ये ज़मीन सर्वे किया जा रहा है और ये इसे ये कहा जा रहा है कि डिजिटल ज़मीन सर्वे है, बिल्कुल आधुनिक डिजिटल ज़मीन सर्वे। इसीलिए अपने दस्तावेज के साथ बिल्कुल तैयार रहें और ज़रूर करवाएं। ये मत सोचिए कि हम नहीं करवाएंगे तो क्या हो, कोई क्या कर लेगा, मेरा ज़मीन कैसे छीन लेगा। ज़रूर करवाएं, क्योंकि सबको करवाना ज़रूरी है। जिसका छूट जाएगा बाद में समय तो दिया जाएगा, लेकिन परेशानी ज़्यादा होगी और परेशानी के साथ साथ समय बर्बाद, पैसा बर्बाद, सब कुछ बर्बाद होगा। डॉक्यूमेंट्स के लिए आपके पास जो ज़मीन का पेपर है वो आपको दिखाना होगा, और जिसका पेपर नहीं है लेकिन आपके पास उसका रसीद है, जो रसीद कटता है ना हर वर्ष, वो है तो उससे भी आपका काम बनेगा। और अगर दादा परदादा के नाम पे है तो फिर आपको एक जो बनता है ना वंशावली कि किसके कितना बेटा, इसके बाद उसके कितने बेटे, इसके बाद और कितने हुए, सबका वंशावली जो बनता है वो बनवाकर तैयार रखना ज़रूरी है। और जो लोग ये परेशान थे ना कि मेरे ज़मीन पे कोई कब्जा कर लिया है, कोई हड़प लिया है, कोई गलत तरीके से बेच दिया है, ये सब नपे जाएंगे, सब छने जाएंगे और सब कुछ सामने आएगा। क्योंकि इस ज़मीन सर्वे का दो मुख्य उद्देश्य है। पहला कि सबका डिजिटलाइज करना, इंटरनेट पे अपलोड करना, और दूसरा ज़मीन से संबंधित जितने भी विवाद हैं उस विवाद को सुलझा लेना। ज़्यादातर केसेस जो अदालतें में चलती हैं वो ज़मीन से रिलेटिव होती है, तो इसमें कमी आएगी, सरकार का यही उद्देश्य है। इसलिए सबको करवाना ज़रूरी है। अपने पास ज़मीन का रसीद, ज़मीन से रिलेटिव पेपर जो भी आपके पास है, आधार कार्ड का फ़ोटोकॉपी, सबका फ़ोटोकॉपी आप एक करा लें, क्योंकि आपका एक फ़ोटोकॉपी जो अधिकारी आएंगे वो जमा ले लेंगे और वहीं पे आपको एक रसीद देंगे जिसे आप कच्चा अपने ज़मीन का पेपर कह सकते हैं, और इसके बाद उसी आधार पे आपका नया पेपर तैयार होगा और वही इंटरनेट पे अपलोड होगा और उसी के माध्यम से आप ज़मीन बेच सकते हैं, आप ज़मीन का रसीद कटा सकते हैं। इसीलिए ये सबके लिए ज़रूरी है, ज़रूर कराएं, इससे चूके नहीं। और इसके पीछे हो सकता है थोड़ा आपका समय जाए दो तीन दिन का, लेकिन जो भी हो ये कराना ज़रूर है और चूकना नहीं है। रिपोर्ट अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आगे का अपडेट जानने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर लें। नमस्कार, जय हिंद।